मैंने अभी इनको जो फिल्टर्स हैं एसी के, इनको बिल्कुल क्लीन कर लिया है। आज हम एक एसी के मेजर इशू के बारे में बात करेंगे। जब भी आपकी ac cooling नहीं करती है, सीधे पॉइंट टू पॉइंट बात करते हैं। आज हम एक एसी के मेजर इशू के बारे में बात करेंगे। जब भी आपकी ac cooling नहीं करती है, सीधे पॉइंट टू पॉइंट बात करते हैं। तो आपको गाइस ये खोल लेना है। उसके बाद में यहाँ पे दो फिल्टर लगे होते हैं, उनको निकाल लेना है। उनको निकालने के बाद आपको उनकी क्लीनिंग करनी है। देखो भाई मेरे फिल्टरों में कितनी मिट्टी आई है पाँच से दस दिन के अंदर। गाइस आप देख सकते हैं कितनी मिट्टी है इन एसी के फिल्टरों में। तो गाइस चलिए इन बाहर जाके पहले इनको झाड़ लेते हैं, फिर उसके बाद में इनको धो देंगे और फिर देखते हैं गाइस एसी क्लीनिंग करती है या नहीं करती, या फिर और कोई प्रॉब्लम है। मैंने अभी इनको जो फिल्टर्स हैं एसी के, इनको बिल्कुल क्लीन कर लिया है। पहले तो मैंने इनको झाड़ा, उसके बाद में पानी से बिल्कुल प्रेशर लगा के क्लीन कर दिया। तो गाइस अब इसको जल्दी से एसी के अंदर फिट कर देते हैं और देखते हैं गाइस क्या कूलिंग दोबारा से बन पाती है या नहीं। अगर कूलिंग का ये रीज़न होगा तो गाइस आप सभी ये रीज़न अप्लाई कर सकते हैं अपनी एसी के अंदर। अगर आपकी कूलिंग नहीं कर रही है तो गाइस अपनी जो एसी फिल्टर्स है इनको टाइम टू टाइम क्लीन करो। तो गाइस अब इसको फिट करते हैं। इसको सबसे पहले ऊपर कर लेना है, उसके बाद में ये जो गाइस ऐसे इसको यहाँ फिटिंग करनी है इसकी। देख लो गाइस अब हमने एक फ़िल्टर लगा दिया है, दूसरा फ़िल्टर लगा लेते हैं, उसके बाद में इसको चला के देखते हैं कि कूलिंग करती है या नहीं। तो गाइस ये देखो भाई अपन ने अभी अपनी दोनों जालियाँ है उनको फिट कर दिया है। अब इसको ऐसे थोड़ा पैक कर देते हैं, लॉक कर देते हैं, यहाँ से लॉक हो जाता है गाइस ये। ये देखो भाई देख सकते हो आप, ऊपर से एसी कंप्लीट क्लीन हो चुकी है। अब इसको जल्दी से चल के ऑन करते हैं गाइस। तो गाइस पहले सीढ़ी को बाहर रख के आते हैं, फिर उसके बाद में ऑन करेंगे। गाइस ऑन करते हैं, ऑन कर दिया। टेम्परेचर को सेट करते हैं सोलह पे, सोलह टेम्परेचर हो गया इसका। फैन स्पीड फुल है, कूल पे है और एयर स्विंग है जो ओपन हो चुका है। पावरफुल मोड लगा देते हैं एक बार इसका, देखते हैं कितना जल्दी कूलिंग करती है। तो गाइस इस वीडियो के अंदर मैंने आपको एसी के बारे में जितना बताया, मतलब एसी फिल्टर्स को क्लीन करने के बाद में अगर आपका जो एसी है अच्छी कूलिंग कर रहा है तो ठीक है, और अगर नहीं कर रहा है तो गाइस आपके एसी के अंदर और कोई मेजर इशू हो सकता है, फिर और कोई प्रॉब्लम हो सकती है, कंप्रेसर से रिलेट है वो प्रॉब्लम हो सकती है। तो गाइस आप एसी वाले को जिससे आपने एसी लगवाई थी, तो गाइस आप एसी सर्विस सेंटर में फ़ोन कर सकते हैं, उनको बता सकते हैं अपनी प्रॉब्लम कि भाई आपके क्या प्रॉब्लम आ रही है। बाकी मेरी प्रॉब्लम तो सोल्व हो चुकी है गाइस, कूलिंग अच्छा कूलिंग कर रहा है। यहाँ पे रिमोट को सेट कर दिया है, सोलह पे चल रही है एसी, बढ़िया ठंडा कर रहा है। तो गाइज़ अगर आपको इस वीडियो से अगर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी और आपकी कोई प्रॉब्लम सॉल्व हुई हो तो गाइज़ इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करना, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब। बाकी मैं मिलता हूँ एक किसी ऐसे ही न्यू ब्लॉग न्यू कंटेंट के साथ। बाकी अगर आपको और कोई भी डाउट है एसी से रिलेटेड या रिमोट से रिलेटेड या कुछ भी, तो गाइज़ ये एसी जो Panasonic का है, डेढ़ टन का है, बता देता हूँ आपको पहले ही। तो इससे रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम आए तो गाइज़ कन्फ्यूज़न है तो गाइज़ आप सीधा कमेंट्स में जाके कमेंट कर सकते हैं, वहाँ पे आपकी सारी समस्याओं का समाधान होगा और वीडियो बना के आपको हल बताया जाएगा। तो गाइस बाकी मैं मिलता हूँ किसी ऐसे न्यू ब्लॉग न्यू कंटेंट के साथ। Bye, thanks for watching.